हेलो फ्रेंड्स नमस्ते ये देखिए आज मैं आपके लिए अलग डिजाइन लेके आई हूँ ये जैकेट है लेडिज और इसमें मैंने ये डिजाइन डाला है बहुत सुन्दर लगता है पूरा बनने पर इसमें पांच-पांच फंदे मैंने बीच में सी देखिए और दो फंदों का ये डिजाइन है ये देखिए हम आपको बताती हूँ ये मैंने कैसे बनाए है बहुत सुन्दर लगता है बनाने से ये देखिए ये मैंने पांच फंदे सीधे लिए पांच फंदे सीधे लेकर फिर आगे दागा किया आगे दागा करने के बाद देखिए ये दो फंदे हैं इन दोनों फंदों का हम एक बनाएंगे क्योंकि आगे दागा है तो इसकी जाली بن जाएगी स्टार्ट करने में ऐसे बनाना है कि आप ने तरफ दागा रखें और इन दोनों फंदों का एक बनाएं इस फंदे को गमा जालें ऐसे और फिर इन दोनों फंदों का एक बनाते हैं और पीछे की साइड इस परकार से बनाएं यह देखिए फिर पांच फंदे सीधे बनाएं तील चार और यह पांच फिर आगे दागा किया फिर इस फंदे को पल्टा पल्टने के बाद इन दोनों फंदों का एक बना देए और फिर पांच फंदे सीधे बना लें यह देखिए इसमें दो बेल शुरू हो गई इसमें उल्टी स्लाई बना रही है उल्टी स्लाई हमेशे उल्टी ही निकलेगी उसमें कुछ नहीं करना है सिरफ इस जो ऊपर के दागा गया है जाली वाला इसको बनाना है उतारना नहीं है पूरी स्लाई इसी परकार से बनेंगे अब दूसरी स्लाई में क्या करना है ये पांच फंदे पहले हम सीधे बनाएंगे ये पांच फंदे हमारे सीधे बनेगे ये जाली वाला फंदा है और ये जो हमने दो का एक किया था वो फंदा है इन दोनों फंदों को इधर गटाया था हमने, अग की बार हमने बाद में जाली डालनी है, पहले इन दोनों का एक करना है, इस पर करेंगे, फिर आगे दागा करेंगे, और फिर इसको सिधा बनाएंगे, एक बार पहले जाली डालनी है, और दूसरी बार में पहले गठाना है, बाद में जाली डालनी है, इस परकार से पूरा बनाना है, अब यह पांच फंदे, यहां सीधे बन गए, अब यहां उसी परकार से, जैसे पहले किया था, यह देखिए, यह जाली वाला फंदा है, और यह हमारा सीधा फंदा है, इस सीधे फंदे को और इस जाली वाले फंदे को इधर से लेकर इस परकार से, यह देखिए, यहां से डालेंगे हम आगे की साइड से, और ऐसे डालेंगे, और इन दोनों का एक बना देंगे, ऐसे, और फिर आगे दागा करके जाली बना देंगे, बस यह याद रखना है, एक बार पहले जाली बनेगी और एक बार बात इसी के उपर ही बनेगी पहले दो का एक करना है पहले जाली बना कर फिर दो का एक करना है इस परकार से बनाते रही है बहुत अच्छा बनेगा और आप इसको श्वेटर में जैकेट में कार्डिगन में किसी भी चीज में डाल सक उल्टी से लाई हमेशा उल्टी ही बनेंगी यह बार बार नहीं बताना पड़ेगा यह देखिए उसी प्रकार बनने लग गया जैसे मैंने नीचे बनाया है यह पांच फंदे सीदे बनाये पहले और आगे दागा किया इस फंदे को गुमाया ऐसी और इन दोनों का यह जाली वाला फंदा है और यह जो फंदा भुम रहा है यह इधर इधर यह वह इए इसके ऊपर हमने गठाना है इन दोनों का एक कर देंगे इस परकार और फिर आगे शिदा बनाएंगे एक बार जाली आगे बनाएंगे और एक बार गटाने के बाद जाली बनाएंगे अपने आप यहाँ पर आकर पता चल जाता है यह देखिए कि इस फंदे पर हमने गटाना है इस फंदे को अब आगे दागा करेंगे इधर जाली है ये इस जाली वाले फंदे को और इसको इन दोनों फंदों को हम गटा देंगे इस फंदे को पहले गुमाएंगे इस परकार और इन दोनों का एक बना देंगे ऐसे इसी तरह बनाते रहें एक बार जाली बनाना आगे एक बार जाली बनाना पीछे और उटी सलाए हमारे मेश्या उटी निकलेगी पहले अब हमने आगे गटाया था आगे जाली बनाई थी इदर गटाया था अब इन दोनों का एक करेंगे तो पीछे जाली बनाएगी यहां पर एक बार और बता देते हूं यह देखिए यह पहले जाली बनी हुई है और फिर पीछे दूसरा पंदा जो गटाया था अब इसको हम पहले गटाएंगे इदर से इस पर करेंगे और फिर दागा आगे करके फिर जाली बनाएंगे एक बार जाली पहले बनानी है और दूसरी बार जाली गटाने के बाद बनानी है इस चीज का ज्यान रखना और पसंद आयत लाइक कीजिए शेर कीजिए और गंटी के बटन को दबाना मत बूलिए यह देखिए बोसंदे डजैन बनेगा अब ट्राइ करके देखिए बनेगे बनानी है अब ट्राइ कर दोफ देखिए झाल झाल